Hello guys, welcome to EDUANKURAN. मैं हूं आपका दोस्त अश्विनी कुमार और मैं आज के इस वीडियो में बनकेवरा भाग 1 की जो कविता है रिंगचिंगिया, उसका भावार्थ आपके सामने लेकर आ रहा हूं और इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं उसको mcq के फॉर्म में आज की इस वीडियो में मैं आपको कराऊंगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। रिंगचिंगिया, तो रिंगचिंगिया के जो कवि हैं उनका नाम है प्रफुल्ल कुमार राय। प्रफुल्ल कुमार राय, इस कविता में प्रफुल्ल कुमार राय जो हैं अब झारखंड को रिंगचिंगिया से कंपेयर करते हैं। झारखंड को कहते हैं कि वो एक रिंगचिंगिया। रिंगचिंगिया क्या होता है? रिंगचिंगिया एक रंग बिरंगी तितली होती है, एक ही तितली होती है जिसमें कई सारे रंग होते होंगे, आपने देखा होगा। उसी तितली को छोटा नागपुर में रिंगचिंगिया कहा जाता है। ठीक है, तो प्रफुल्ल कुमार राय झारखंड को भी कहते हैं कि हमारा रंग बिरंगा झारखंड था और उसमें अपने बचपन की यादों को वो याद करते हुए इस कविता के माध्यम से हमको बतलाते हैं कि झारखंड पहले क्या था और अभी के समय झारखंड की प्राकृतिक सुंदरता का दोहन कैसे हो रहा है, वो कविता के माध्यम से हमारे सामने रख रहे हैं। तो आइए हम लोग इस कविता को देखते हैं। कवि कहते हैं, आइयोगे आज मोर मन काले कांदे, सरग ठाव भुइया रहे परली कोन फांदे, संग साथ गेलें कहाँ महुआ बनक सूर, कुंवार रातिक धोवल चांद खोइर माझेक धूर। देखिए पहली पंक्ति जो है आइयोगे, आइयो का मतलब होता है नागपुरी में माँ को आइयो कहा जाता है। तो कवि कह रहे हैं आइयोगे आइज मोर मन काले कांदे, कांदे का मतलब होता है रोना। ठीक है, यहाँ पर जो आप कांदे देख रहे हैं उसका मतलब होता है रोना। तो ये बोल रहे हैं कि माँ मेरा मन आज बहुत रो रहा है। ठीक है, काहे काहे काले मतलब कि क्यों रो रहा है, ना जाने क्यों रो रहा है, तो इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है काले कांदे। अगली लाइन है सरग ठाव भुइया रहे परली कोन फांदे। सरग ठाव मतलब कि पूरी जगह, ठाव मतलब होता है जगह, सरग मतलब कि पूरा के पूरा जगह, भुइया रहे, भुइया का मतलब होता है जमीन, तो सरग ठाव भुइया रहे, सभी जगह पे जमीन था। परली कौन फांदे, लेकिन मैं किस फंदे में, यानी कि किस, यहाँ पर कवि का भावार्थ कहने का है कि किस फंदे में, किस मुसीबत में मैं, मैं पड़ गया हूँ। अगली लाइन है संग साथ गिलाई कहाँ महुआ बनक सूर। देखिए संग साथी के साथ ये महुआ के वन, महुआ का पेड़ होता है उसका बनक, वन जो होता है वहीं पर इन लोग खेलते कूदते रहते थे। तो वो संगी साथी अब कहाँ गए ये पूछ रहे हैं।
कुंवार रातिक धोवल चांद खोइर मांझे धूर। कुंवार राती में, दिन में तो ये महुआ के वन में खेलते थे, और कुंवार रात मतलब कि जब रात हो जाती थी और चांद जो होता था धोवल चांद मतलब कि सुंदर सा गोल चांद जो होता अपनी पूर्णता पे चांद जब होता था उस समय खोइर मांझे के धूर। खोइर का मतलब होता है, मांझे का मतलब होता है में, खोइर का मतलब होता है मुख्य स्थान। तो जो अपने गांव का, जो कस्बे का जो मुख्य स्थान था, इन जनरली छोटा नागपुर में इस तरह का जो स्थान होता है उसको अखरा कहते हैं, ठीक है। तो अखरा माझे धूर, इसमें ऐसे भी आप कह सकते हैं कि रात जब होता था तो रात में हम लोग जो मुख्य स्थान होता था गांव का, कस्बा का, उसमें बैठ के हम लोग खेलते कूदते थे। अगला छंद है तो उसमें कहते हैं सांझ बिहान पीपर गछे कतई चेरे बेरे, फूल सुंदरी बेरा सब गेलें कतई दूरे। देखिए इसका मतलब है कि सांझ और बिहान, सांझ होता था और बिहान होता था, उस समय पीपर के, पीपर गछे, गछे का मतलब होता है पेड़, पीपर के पेड़ के पास कितना चेरे बेरे होता है, चेरे मतलब कि चिड़िया चहचहाती रहती थी सुबह को भी और शाम को भी। फूल सुंदरी बेरा सब गेलें केतई दूरे। तो फूल सुंदरी बेरा, देखिए फूल सुंदरी बेरा कब होता है? दिन में जब सूर्योदय होता है और सूर्यास्त होता है। तो जब सूर्योदय होता है उसमें बादल में आप देखिएगा लालिमा छा जाती है, तो उसी को फूल सुंदरी बेरा कहा जाता है, ठीक है। आप गेंदा का फूल देखिएगा ना, रेड कलर का, जो रेड और येलो का मिक्सअप होता है, उसी तरह से रेड और येलो का मिक्सअप होता है आकाश बादल, तो उसी को कहते हैं फूल सुंदरी बेरा। और ये दो समय होता है, सुबह भी होता है और शाम के समय भी होता है, ठीक है। तो फूल सुंदरी बेरा समय गेलें केतई दूरे, ये सब जो समय था वो कितना दूर चला गया, ठीक है। अगली पंक्ति है करम टोली में मांदर बाजतक धातिंग ता दंग, ठीक है। मांदर बजता था करम टोली में, मांदर बजता रहता था। और भिनसरिया मुर्गा कर कोकरेचो बांग, कवि कह रहे हैं कि करम टोली में मांदर बजता था और भिनसरिया, भिनसरिया किसको कहते हैं? जब सुबह का समय जो होता है उसको भिनसरिया कहते हैं। सुबह मतलब कि आप वो समय समझिए जब ट्रांजिशन फेज होता है ना, रात का और सुबह का, तो वो दोनों के बीच का जो स्टेज होता है उसी को कहा जाता है भिनसरिया। तो भिनसरिया मुर्गा कर कोकरेचो बांग, तो भिनसरिया होता था और मुर्गे की बांग होती थी और उसी बांग को सुनकर उठते थे। कवि यही बतलाना चाह रहे हैं इसमें। अगला छंद है घाटोक धाइर सिकरी जोरतक लील आकाश माझे, मनक माझे कतई सूर झनझनाए के बाजे। तो ये बोल रहे हैं प्रकृति की जो घटा थी वो बहुत सुंदर सा था, जो एक दूसरे को जोड़े हुए रखता था। यहाँ सिकरी जोर तक मतलब कि चैन की तरह एक दूसरे को आपस में जोड़े हुए रहता था, और जिसकी वजह से मनक मांझे, तो मन में कई तरह के सुर जो होते थे वो झंझना के बजते रहते थे। ये सबको देख के मन एकदम खुश हो जाता था, ठीक है। अगली लाइन है सूरज डूबतक पहाड़ पारे का जाइन कतई खने, कूद फूलती रिझे भैर किलैक जने तने। देखिए इस पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि सूरज जो होता था ना, पहाड़ के पीछे कब डूबता था ये हम लोग को नहीं पता। कतई खने, खने का मतलब होता है समय, ठीक है, कतई खने मतलब कै बजे सूर्य डूब रहा है ये मुझे पता नहीं रहता था, हमें पता नहीं रहता था। और कूद फूलती रीझे भरे किलक जने तने, और इधर उधर कूदते फिरते रहते थे। जने तने मतलब इधर उधर, जने तने का मतलब होता है इधर उधर हम लोग कूद कूदते फांदते रहते थे। तो वही बोल रहे हैं कवि यहाँ पर। अगली पंक्ति है, हांसी खेल लुका चोरी चार पियार बने, रात अंधारे भग जोगनी झगमकायल तरीगने। हंसी खेल, पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि हंसी खेल होता रहता था, लुका छिपी खेलते रहते थे और आपस में प्यार बना हुआ रहता था दोस्तों में, यारों में। और रात को अंधार जब हो जाता था, जब अंधरिया रात होती थी, तो भगजोगनी, भगजोगनी जो होता है, झारखंड के ज़्यादातर लोग भगजोगनी के बारे में जानते होंगे, लेकिन जो नहीं जानते हैं उन लोगों के लिए, रात में एक कीड़ा उड़ता है और उससे एक रोशनी आती है, धीमी धीमी सी रोशनी आती है, तो ऐसा लगता है कि वो झकमका रहा है। तरीगने, तरीगने का मतलब, तरिंगन का मतलब होता है तारा, ठीक है। तो ट्विंकल स्टार तो सबको पढ़े होंगे, तो उसी तरह से ट्विंकल भगजोगनी जो होता है ना, वो झगमगाते रहता है, ट्विंकलिंग करते रहता है, ठीक है। तरीगने मतलब तारे की तरह वो टिमटिमाते रहता है। तो इस लाइन का अर्थ ये हुआ। अगली पंक्ति है, आजी मोर कहनी कहलक ओहे अंधार राती, बाघ भालू डाइन बिसाही डरे दलकत छाती। आजी, देखिए इस पंक्ति में आजी का मतलब होता है दादी, दादी को नागपुरी में आजी कहते हैं। तो आजी मोर कहनी कहलक, मेरी दादी मेरी कहानी कही। उसी अंधार रात में जो होती थी, दादी जो होती थी अपने पास बिठा लेती थी और कहानियाँ सुनाती थी, बाघ का, भालू का, डाइन बिसाही का, और वो सब कहानियों को सुन के हम लोग डरा करते थे। कवि ये कह रहे हैं। अगला छंद है और अगली पंक्ति है, दूर बने सियार करते कतई हुआ हुआ, आजी मोर हाइस कहतक मांगत हेरे पुआ। कवि जो हैं बहुत अच्छे तरीके से अपने बचपन की यादों को संजो कर कविता के माध्यम से हमारे सामने रख रहे हैं और कह रहे हैं। मुझे लगता है ज़्यादातर जो गांव के जो बच्चे होंगे, गांव के जो अभी आप स्टूडेंट हैं, ये आपके साथ भी यही बीता है कि आपकी जो दादी होगी वो आपको बोलती होगी, इस पंक्ति में है, पंक्ति में देखिए कैसे बोल रहे हैं कवि कि दूर बने सियार, जिनका भी घर जंगल के आसपास होगा, तो जंगल में सियार जो हुआ हुआ करता है, सियार जो है वो आवाज़ करता है, कैसे आवाज़ करता है, हुआ हुआ आवाज़ करता है। तो बच्चा लोग डर नहीं जाए, इसीलिए दादी लोग कैसे बोलती थी कि आजी मोर हाइस कह तक, दादी लोग हंस के बोलती थी, अरे तुमरा पुआ मांग रहा है रे, मांगत है रे पुआ।
ठीक है, तो कवि बोल रहे हैं इस पंक्ति का मतलब ये हुआ कि वन में शिकार हुआ हुआ करता था तो उस आवाज़ से हम लोग डर ना जाएं, इसीलिए दादी हम लोगों को कहती थी कि हंस के बोलती थी कि अरे वो तुम लोग से पुआ मांग रहा है। ठीक है, अगली पंक्ति है, सरगे उगतक गोटा चांद धोवल ओकर हासी, टोंगरी ऊपरे काका दादा का सुर धरतक बांसी। देखिए, जब रात में गोटा चांद, जब रात में चांदनी रात होती थी, ठीक है, तो धोवल ओकर हासी मतलब चांदनी रात बहुत खूबसूरत लगता है, ऐसा लगता था कि चांद हम लोगों के ऊपर मुस्कुरा रहा है, हंस रहा है। तो टोंगरी ऊपर, टोंगरी क्या होता है, झारखंड एक पठारी क्षेत्र है तो पहाड़ का जो छोटा रूप होता है उसी को टोंगरी कहते हैं। कोई गांव का या कस्बे का जो ऊंचा स्थान होता है उसी को टोंगरी कहते हैं। ठीक है, टंगरा से बना है टोंगरी। तो ऊपरे काका, अब उसी के ऊपर जो होते हैं दादा, जो भैया रहते थे या चाचा रहते थे, वो लोग बैठ के धरतक बांसी मतलब कि बांसुरी बजाते रहते थे रात में। अगली पंक्ति है, बन पहाड़े ढोढ़ा घाघ हद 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 बोले, नींदक घोर मन मोर सपना कर राज खोले। इस पंक्ति का मतलब है कि वन है, पहाड़ है, ढोढ़ा है। ढोढ़ा किसको कहते हैं? नदी का जो छोटा रूप होता है ना उसको ढोढ़ा कहते हैं। देखिए नदी में बहुत तेज बहाव होता है, लेकिन ढोढ़ा में वैसा नहीं होता है, उसमें मध्यम मध्यम गति से पानी बहता रहता है, तो उसी को कहते हैं ढोढ़ा। घाघ हद हद बोले, और छोटे छोटे जो झरना है उससे जब पानी गिरता है तो हद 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 का आवाज आता है। नींदक घोरे मन मोर सपना कर राज खोले, ऐसा लग रहा है ये सब मैं अभी के समय सपना देख रहा हूँ। ठीक है, आगे बोलते हैं, रानी बगीचा सिंदूरिया आंबा कतई लाले लाले, बूढ़ा आजाक कतई हासी हांसतक बूढ़ा गाले। इस पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि रानी बगीचा, कई तरह के बगीचा, अम्बा बगीचा होता था, रानी बगीचा होता था, तेतर बगीचा होता था, तो इसी में से एक होता है रानी बगीचा। ठीक है, बगीचा का नाम दे दिए हैं रानी बगीचा। और सिंदरिया अम्बा, वो आम जो लालिमा लिए हुए रहता था, तो उसके बारे में बोल रहे थे कि कितना लाल लाल अम्बा को हम लोग खाते थे। और बूढ़ा आजा, आजा का मतलब क्या हुआ? दादा। आजी का मतलब होता है दादी और आजा का मतलब होता है दादा। और बूढ़ा आजा जो है अपना बूढ़े गाल पे हंसी लेके हंसते रहते थे। अगली पंक्ति है, जतरा लेजतक कुंजल काका लेके मोके कांधे, छपंग छपंग नाइच भूलती धुंधाक बड़ाक साथे। ठीक है, इस पंक्ति में कवि कह रहे हैं जतरा, जतरा का मतलब होता है मेला, जो मेला होता है उसको नागपुरी में जतरा कहते हैं, छोटा नागपुर के लोग इसको जतरा कहते हैं। तो कुंजल काका, जो काका का मतलब होता है चाचा जी, चाचा जी हो जो होते थे वो अपने कंधे में बिठा के मुझे जतरा दिखाने ले जाते थे, मतलब मेला दिखाने ले जाते थे। और छपंग छपंग नाच भूलती धुआं बड़ा के साथे, माने सबके साथ हम लोग छपंग छपंग नाच इधर उधर घूमते फिरते रहते थे, नाचते देखते रहते थे। ठीक है, अगली पंक्ति है, राम धनु कर मेला कतई कांस नदी के तीरे, उमक बहतक नदी ढोढक दार बहतक धीरे। अब ये कह रहे हैं रामधेनु का मेला होता था, ठीक है, और कांस नदी के तीरे, मतलब कि कांस नदी के तीरे रामधेनु का मेला लगता था और उसमें जो नदी जो होती थी वो तो फान लेकर बहती थी और जो ढोढ़ा होता है, मैंने बताया कि ढोढ़ा जो होता है वो नदी का छोटा रूप होता है, तो ढोढ़ा का जो धार होता है वो बहता था धीरे धीरे। ये सभी कवि कह रहे हैं। अगली पंक्ति है, धुक धूमैर सेमैर फूल माघ फागुन दिने बरंडो कर झिका झोर सरई फूलक बने। इस इस पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि सेमर का फूल होता है, तो माघ और फागुन के दिन सेमर का सेमर का एक पेड़ होता है, उसमें एक फूल लगता है, सेमर का फूल। तो सेमर का फूल जो माघ फागुन के दिन में फूलता था और बरंडों का झिकझोर होता था, सरई फूलक बने। देखिए बरंडो होता है जो जिसको चक्रवात जो आता है ना, गोल गोल देखिएगा हवा घूम घूमती है। आप कभी कभी अपने कभी मैदान में भी अगर क्रिकेट विकेट खेलने लोग चले गए हैं, फुटबॉल खेलने चले गए हैं, तो आप देखिएगा कि गोल गोल हवा घूमने लग जाती है, तो उसी को बरंडो कहा जाता है, ठीक है। और ऐसे इन जनरल कहा जाता है तो चक्रवात को बरंडो कहा जाता है, ठीक है। तो बरंडो कर झिका झोर सरई फुलक बने, तो इसमें बहुत मतलब कि भीषण चक्रवात की बात नहीं की जा रही है, हल्का फुल्का जो हवा का जो झकझोर रहता था गोल गोल घूम के, तो उसी को बरंडो कहा जाता है नागपुरी में। तो उसी बर, बरंडो का झिकझोर सरई फूलक बने, सरई फूल का जो बन होता था उसमें बरंडो का झिकाझोरी होता था। अब वो हंसी कहाँ, कहाँ पगला मनक रीत, खखरा खोजे का आकुल मन चेड़ग तैर मीत। देखिए अब कवि कह रहे हैं कि अब पहले का जो झारखंड था और अब में काफ़ी अंतर आ चुका है। तो अब वो हंसी भी कहाँ है, अब उस तरह का जो रीति रिवाज था वो भी कहाँ है। पहले खखरा खोजने जाते थे, ठीक है, वो सब भी नहीं मिलता है। और अब का मन, अब पहले की तरह मन जो है वो लगता नहीं है, इसमें यही कह रहे हैं। अगली पंक्ति है, खोपे खोप बदरी के धुंध उधियाइल मातल चले, जिंदगी तो बदरी माए तिले तिल गले। देखिए इस पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि खोपे खोप, खोप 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 का मतलब होता है जमा हुआ, ठीक है, जमा का जमा किया हुआ बदरी का धुंध, बदरी मतलब कि बादल का धुआं है, उधियाइल मातल चले, तो बादल जो होता है ना वो कभी इधर घूमता रहता है, कभी उधर घूमता रहता है, जिस तरह हवा का बहाव होता है उस तरह बादल चला जाता है। तो जिंदगी तो बदरी माए तिले तिल गले, तो इस पंक्ति में जिंदगी बोल रहे हैं कि जिंदगी तो जो है वो एक तरह का बदरी है, ठीक है, जो पल पल गल रहा है, पल पल छोटा होते जा रहा है। जिंदगी क्या हो रही है कि पल पल उम्र ढलते जा रहा है लोगों का, तो उसी को ये कवि कह रहे हैं कि जिंदगी तो बदरी माए तिले तिल गले।
आज कहते दूर आली और जाब कहाँ, से दिन कर रिंगचिंगिया पेपला पावब कहाँ। इसमें कह रहे हैं कवि कि आज हम लोग कितनी दूर निकल आए हैं, कितना उम्र हो चुका है, कितना चेंजेज आ चुके हैं। तो पिछला जो दिन था, पुराने जो दिन थे, उसको याद करते हुए कह रहे हैं कि पिछला जो रिंग रिंगचिंगिया पेपला, यहाँ पेपला का मतलब हुआ फतिंगा और रिंगचिंगिया मैंने वही बतलाया, रिंगचिंगिया का मतलब होता है रंग बिरंगी तितली, अब हम लोग कहाँ से पाएंगे, ठीक है। तो कवि इस कविता के माध्यम से झारखंड की जो प्राकृतिक जो जो सुंदरता थी उसमें दोहन हो रहा है, इसके बारे में लोगों को अवेयर कर रहे हैं, लोगों को जागरूक कर रहे हैं इस कविता के माध्यम से। तो ये था कविता का भावार्थ। आइए इसके शब्दार्थ कर लेते हैं। फांद में परे, उसका मतलब होता है मुसीबत में पड़ना। खोइर, खोइर का मतलब होता है गांव कर मुद ठाव, मुद मतलब कि मुख्य स्थान। लील, लील मतलब होता है नीला। और भिनसरिया, भिनसरिया मतलब होता है मुर्गा बोलने का जो समय होता है बिहान चार बजे के आसपास, उसी को कहते हैं भिनसरिया। बरंडो, बरंडो का मतलब होता है चक्रवात। और उमैक, उमैक का मतलब होता है उमड़ के। और पेपला का मतलब होता है फतिंगा, ठीक है। तो ये थे इसके शब्दार्थ। अब आइए इससे रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं उसको mcq के फॉर्म में करते हैं। तो पहला प्रश्न है, खोपे खोप बदरिक धुंध उधियाइल मातल चले, जिंदगी तो बदरी माए तिले तिल गले। ऊपरे देवल पंक्ति कौन कविता से लेवल जाए है के? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए झारखंड वंदना, ऑप्शन बी बाजा, ऑप्शन सी रिंगचिंगिया या फिर ऑप्शन डी राम रघुवरे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रिंगचिंगिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता के रचनाकार कौन हकें? तो आपके ऑप्शन है option A Hanuman Singh, option B Gauri Narayan, option C Prafulla Kumar Rai या फिर ऑप्शन डी जयगोविंद मिश्र। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C Prafulla Kumar Rai. Next question, Ringchingiya शीर्षक कविता में का जाइत हुआ हुआ करत रहे? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए भूत, ऑप्शन बी बिसाही, ऑप्शन सी सियार या फिर ऑप्शन डी चुड़ैल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सियार। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में तरंगीन जैसन का झमकात रहे? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए लालटेन, ऑप्शन बी ढिबरी, ऑप्शन सी भगजोगनी या फिर ऑप्शन डी चांद। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भगजोगनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेमर फूल कौन मास में खिलेला? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए सावन भादो, ऑप्शन बी माघ फागुन, ऑप्शन सी जेठ आषाढ़ या फिर ऑप्शन डी कार्तिक आश्विन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी माघ फागुन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में कवि का पावेक चाहे ना? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए जमीन जायदाद, ऑप्शन बी घोड़ा गाड़ी, option C motor car, option D ringchingiya पेपला। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रिंगचिंगिया पेपला। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में रचनाकार के के सरग ठाव कह हकें? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए पहाड़, ऑप्शन बी भारत भूमि, ऑप्शन सी टोंगरी या फिर ऑप्शन डी जन्मभूमि। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जन्मभूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन, खोइर मने का होवेला? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए भुंडूलता, ऑप्शन बी गांव कर मुद ठाव, ऑप्शन सी मेला या फिर ऑप्शन डी बदरी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गांव कर मुद ठाव। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में कौन गछ ने चेरे बेरे होवेला? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए महुआ गछ, ऑप्शन बी सेमर गछ, ऑप्शन सी पीपल गछ या फिर ऑप्शन डी अम्बा गछ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पीपल गछ। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में मांदर कहाँ बजेला? ऑप्शन ए जंगल, ऑप्शन बी टोंगरी, ऑप्शन सी करमटोली या फिर ऑप्शन डी नदी तीरे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करमटोली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरंडो मने का होवेला? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए मुसीबत, ऑप्शन बी गीत संगीत, ऑप्शन सी चक्रवात या फिर ऑप्शन डी बादल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चक्रवात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में मुर्गा कर कोकरेचो कौन बेरा करेला? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए फुलसुंदरी बेरा, ऑप्शन बी भिनसरिया बेरा, ऑप्शन सी राइत बेरा या फिर ऑप्शन डी ऊपरे देवल कोनो नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भिनसरिया बेरा। मुर्गा का कोकरोचो जो होता है भिनसरिया बेरा में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में कवि के कहनी के सुनात रहे? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए माए, ऑप्शन बी काका, ऑप्शन सी आजा या फिर ऑप्शन डी आजी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में केकर ओपरे कोका दादा बांसी बजात रहें? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए गछ, ऑप्शन बी घोड़ा गाड़ी, ऑप्शन सी टोंगरी या फिर ऑप्शन डी नदी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी टोंगरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में कौन बगीचा कर अम्बा लाले लाल रहे? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए अम्बा बगीचा, ऑप्शन बी तेतर बगीचा, ऑप्शन सी रानी बगीचा या फिर ऑप्शन डी टमरस बगीचा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रानी बगीचा। यहाँ टमरस जो लिखा हुआ है, टमरस का मतलब होता है अमरूद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में कवि के जतरा कौन ले जात रहें? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए आजा, ऑप्शन बी दादा, ऑप्शन सी कुंजल काका या फिर ऑप्शन डी आजी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कुंजल काका। नेक्स्ट क्वेश्चन, जतरा माने का होवेला? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए धुंध, ऑप्शन बी बदरी, ऑप्शन सी मेला या फिर ऑप्शन डी अखरा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मेला। जतरा का मतलब मेला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता के अनुसार रामधेनु मेला कौन नदी के किनारे लगाना? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए स्वर्णरेखा नदी, ऑप्शन बी दामोदर नदी, ऑप्शन सी कांस नदी या फिर ऑप्शन डी घघरी नदी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कांस नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिंगचिंगिया शीर्षक कविता के रचनाकार जिंदगी के का जैसन कह हैं? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए नदी, ऑप्शन बी रिंगचिंगिया, ऑप्शन सी बदरी या फिर ऑप्शन डी जतरा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बदरी। रिंगचिंगिया शीर्षक कविता में जो कवि हैं प्रफुल्ल कुमार राय, वो जिंदगी को बदरी जैसन कहते हैं। ठीक है, तो ये थे रिंगचिंगिया कविता से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने सजेशंस कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए EDUANKURAN चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।